हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं आप लोगों के BGDG 172 के क्वेश्चन पेपर का पैटर्न। ये आप लोगों का दिसंबर 2021 का क्वेश्चन पेपर है और आज की इस वीडियो के अंदर हम आपके इसी क्वेश्चन पेपर की हेल्प से आप लोगों के इस वाले पेपर का पैटर्न देखेंगे और साथ ही साथ जानेंगे कि इस वाले एग्जाम की प्रिपरेशन आप लोग कम समय में कैसे कर सकते हैं और अपने 95% तक कैसे स्कोर कर सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स अगर आप लोग भी अपने इस सब्जेक्ट के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। आप लोग इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा बिना स्किप करे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स इस सब्जेक्ट का टाइटल है आप लोगों का gender sensitisation society and culture. ये क्वेश्चन पेपर आता है आप लोगों का हंड्रेड मार्क्स का और इसे सॉल्व करने के लिए दिए जाते हैं आप लोगों को थ्री आवर्स। ठीक है, थ्री आवर्स के टाइम लिमिट के अंदर ही आप लोगों को अपने इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करना होता है और IGNOU के जो हर एक क्वेश्चन पेपर होगा उसमें स्टार्टिंग में एक नोट गिवन होता है। बिना इस नोट को पढ़े हुए आप अपना पेपर स्टार्ट मत कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है कि आप लोगों को बताया जाता है कि कौन से क्वेश्चन आप लोगों के लिए कंपलसरी हैं, कौन से क्वेश्चन यहाँ पे ऑप्शनल हैं और कौन से क्वेश्चन को आप लोगों को कितने वर्ड्स में आंसर देना है। ठीक है, हर एक क्वेश्चन पेपर में ये नोट आपको अलग मिलेगा, लेकिन मिलेगा ज़रूर। तो अपने नोट को अच्छे तरीके से पढ़कर आप लोग अपने पेपर को स्टार्ट कीजिएगा। एंड फ्रेंड्स ये जो आप लोगों के हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन पेपर्स होते हैं इनमें पासिंग मार्क्स होते हैं आप लोगों के थर्टी फाइव। अगर आप लोगों के हंड्रेड में से आप लोगों ने थर्टी फाइव मार्क्स स्कोर कर लिए तो आप लोगों को इस वाले पेपर में पास कर दिया जाएगा। लेकिन अगर थर्टी फाइव से अगर आप लोगों के थर्टी फोर भी मार्क्स रह गए तो इस वाले पेपर में आप लोगों को फेल कर दिया जाएगा। ठीक है, तो पासिंग मार्क्स आप लोगों के हैं थर्टी फाइव। तो चलिए देख लेते हैं आप लोगों के क्वेश्चन पेपर का पैटर्न। यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों का सेक्शन ए। ठीक है, सेक्शन ए में यहाँ पे दे रखा है answer any four of the following questions in about 500 words each, each question carries 15 marks. तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों को जितने भी क्वेश्चंस दे रखे हैं उनमें से सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को चार क्वेश्चंस करने हैं। हर एक क्वेश्चन का जो आंसर है वो आप लोगों को 500 वर्ड्स में देना है और हर एक क्वेश्चन जो है वो आप लोगों का पंद्रह मार्क्स कैरी करेगा। मतलब स्टार्टिंग का जो सेक्शन ए है वो आप लोगों का सिक्सटी मार्क्स का वेटेज रखेगा। तो फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चंस आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं इस वाले क्वेश्चन पेपर में, ये बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन है। नॉर्मल आप लोगों की चेक योर प्रोग्रेस वाले क्वेश्चन से लिए गए हैं जो आप लोगों की बुक में चैप्टर्स के बीच में क्वेश्चंस होते हैं। अगर आप लोगों ने उनको अच्छे तरीके से पढ़ा हुआ है तो आप इस वाले पेपर को आसानी से सॉल्व कर लोगे, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही ज़्यादा ईजी हैं। आपकी बुक से आप लोगों ने अगर टॉपिक अच्छे से पढ़ रखे हैं तो इनको आप आसानी से लिख सकते हो। ठीक है, तो सबसे पहला क्वेश्चन है आप लोगों का यहाँ पे discuss gender discrimination, violence and vulnerability at the work place. ये क्वेश्चन है आप लोगों का फिफ्टीन मार्क्स का। एंड सेकेंड नंबर पे है आप लोगों का describe the role of mothers in the context of migration in India. And फिर थर्ड नंबर का क्वेश्चन है आप लोगों का यहाँ पे explain forms of marriages in India with examples. ये क्वेश्चन भी आप लोगों का फिफ्टीन मार्क्स का वेटेज रखता है। यहाँ पर टोटल जितने भी क्वेश्चन हैं वो आप लोगों के फिफ्टीन मार्क्स के वेटेज रखेंगे सेक्शन ए में, जिनमें से आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ चार क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है और चार क्वेश्चंस आप लोगों के यहाँ से सिक्सटी मार्क्स का वेटेज रखेंगे। ठीक है, एंड अब आता है आप लोगों का यहाँ पे सेक्शन बी।
सेक्शन बी में यहाँ पे दे रखा है आप लोगों को answer any four of the following questions in about to three hundred words each, each question carries ten marks. तो फ्रेंड्स इस वाले सेक्शन से आप लोगों को क्या करना है, सभी क्वेश्चंस में से सिर्फ चार क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। हर एक क्वेश्चन का जो आंसर देना है वो आप लोगों को थ्री हंड्रेड वर्ड्स में देना है और हर एक क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पे टेन मार्क्स कैरी करेगा। ठीक है, तो आप लोगों को अपनी आंसर शीट अच्छी तरीके से फिल कर कर आनी है, अपने आंसर्स को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करके लिखना है। जितने ज़्यादा आप लोग अपनी आंसर शीट को फिल करेंगे उतने ही अच्छे मार्क्स आप लोग स्कोर कर सकते हैं। अगर आप लोग अपनी आंसर शीट को ब्लैंक छोड़ कर आते हैं तो उतने ही आप लोगों के मार्क्स कटने के चांसेस रहते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग अच्छे तरीके से अपने एग्जाम को अटेम्प्ट कीजिएगा और अगर आप लोगों को इस सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की या फिर किसी और सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिएगा। मैं आप लोगों के सब्जेक्ट की वीडियोस अपलोड करने की जल्द से जल्द कोशिश करूँगी आपके एग्जाम से पहले। तो फ्रेंड्स आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा नेक्स्ट आप लोगों को किस सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो चाहिए, या फिर अगर आप लोगों को किसी और सब्जेक्ट के पेपर का पैटर्न जानना है या प्रीवियस ईयर के कोई भी क्वेश्चन पेपर की वीडियो चाहते हैं तो आप लोग उसके लिए भी मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और बाकी फ्रेंड्स आप लोग नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साइड में एक बेल आइकन होगा उसे प्रेस कर दीजिएगा ताकि आप लोगों को आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन बिल्कुल करेक्ट टाइम पर मिलते रहे और आपके एग्जाम की प्रिपरेशन अच्छी तरीके से हो पाए। तो फ्रेंड्स बस आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video.